साथियों नमस्कार एक बार फीर आपके वीश टाक्टर जितेयन कुमार फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर साथियों बहुत से विद्यारती हमारे यूट्यूब चैनल के जरीए कुश्चन करते हैं और मैं उसका आंसर देता हूँ साथियों अगर आपका कोई कुश्चन है डी फार्मा बी फार्मा या मेडिसिन से रिलेटेड आप कुश्चन करेंगे मैं उसका आंसर जरूर होगा साथियों कभी कभी कुछ कुश्चन की जिनना मैं वीडियो भी बनाता हूँ बिद्धियार्थी ने हमसे कुछचन किया कि सर मैं डी-फार्मा स्टूडेंट हूं सर मैं सुल्तानपूर रहने वाला हूं क्या आप से त्रेणिंग लिए सकते हैं कहने का मतलब है सुल्तानपूर डिस्टिक तरपदेश मतलब स्टेट का डिस्टिक है और मेरा जो हास्पिटाल है वो लखनव जो तरपदेश की कैपिटाल है वहां पे नियर अबाउट वन एंड हाफ मतलब तेर सो किलो मेटर से जाधा होगा मुझे आइडिया नहीं है बट स सुल्तानपूर में सुल्तानपूर के डिस्टिक हास्पिटल से कर सकते हैं महिला चिकिस साले डिस्टिक हास्पिटल से कर सकते हैं सभी जगह से कर सकते हैं लेकिन अगर आपका इस्टे का बिवस्था है इस्टे का जैसे होता है कि मैं कैसे कह दूं कि आप हमारे पास पिल्फ यह आपको कोई रेलेटिव रहता है या भाई रहता है या कोई मैं दजुत रहती है इस तरह से करा आपको फैसिलेटी या सुविधा ये कोंडेशन की लखनव में तो आप हमारे यांसे भी ट्रेंइंग कर सकते हैं योगि टाइनी में ट्रेनिंग में समय से आना समय से जाना पर जाए। मैं ट्रेनिंग में विद्वध हर चीज सिखाता हूं। सपोस्ट देट कोई थ्री बंद की जो डी फार्मा की ट्रेनिंग होती है उसमें क्या-क्या मतलब दवा के रख रखा रखाओ दवा का वित्रण दवा का डिस्टिबूशन दवा जो है मरीज को देना उसकी डोस्त की बताने का काम फार्मासिस्ट का है तो मैं उसको विधवत करता हूँ जो भी विद्यार्थी आती है मां उनको जो है सभी कुछ सिखाता हूं साथिओं होता क्या है कि मेर आजबें साथीन इसकिन के हैं ठेभार नियुरो 사्केट्रिक हैं सर्जिन और आई इय स्पेशिलिस्ट सब्सक्राइच करते नियुद्वा। फिरी दवा मिलती है सरकार के दार और उसमें दवा देने का रख रखाओ का वितरण का वो फार्मासिस्ट का काम होता है उसमें विद्धियार्थी को हम विद्वस सिखाते हैं अगर कोई पर्चा आता है उसमें दवा क्यों लिखी है क्या दिक्कत हो सकती है और डोज कैसे देना है मरीश को बताते हैं कि 1 PD है लिखा है तो एक सुबा रूसराम 1 TDS है इक सुबा दोपहर रात को और 1 OD है तो दिन में एक वार इस तरह से बहुती होती है तो उसमें हम सिखवाते हैं उसीके साथ क्या है इंजक्षन लगाने का काम फार्मासिष्ट का है इसलिए साथियों हर अस्पताल में इंजक्षन रूम होता है और इंजक्षन रूम लगाने का route of administration किस route से कौन सा इंजक्षन लगेगा जैसे डाइकलोफेनिक है आईयम ही लगेगा आईवी नहीं लग सकता है सिर्फ आईयम ही लगता है इंट्रा मस्कुलर तो कहने का मतलब रूट आफ डिमिस्टेशन और हाई महिनी टाइप साफ दा इंजक्सन इन इंजक्सन रूम जैसे राइबिस होता है कुट्ता काट लेता है उसको कैसे लगना है ठीटने से प्रिगनेट महिला है सब ही कुछ हम सिखाते है उसके साथ हमारा सुब़ की सिफ्ट होती है जहां पर टू एट पीम और रात की सिफ्ट में क्या होता है एक मेडिकल असर मेरीजाता है उसकी verlier फ़ार्मासिय्ष्ट करता है आपने रिष्टर पे लिए खड सब्सक्रिभशं करते हैं मेडिशन्स प्रिस्क्राइब करते हैं क्या दिक्कत है क्या समस्या है एमर्जन्सी car म Mac I Die perfect little Ц क्या हम चिखाते हैं कि जुए ऑसीजन कैसे लगानी वसका जो है एस पीओ टू गाना और टेख गर líक करना है और गला पर सबस्कु मेसे जो हैं देधते हैं और जो हिसीजन उसको कैसे देते हैं तो इससे सारी चुछजे कि उसके बाद जो है भरती हुआ है तो प्राइमरी ट्रीक्मेंट देने का काम हमारा है जैसे बीगो आई वीशेट लगा कि क्या पोड्री टढ़नी है क्या सलाइन लगना है ना इस लगना है उसके बाद वार्ड में स्ट हो जाता है जहां पर उसकी नर्शिंग केर में नर्सि इस नाकर ए सम्मिट करेंगे आपका डागुमेंट के साथ आपका रजिस्टेशन होता है तो साथ्यों मैं यहीजिड्यार्थी से कहेंगा कि अगर आप यहां पर इैस्टे है आप ट्रेइनिंग हमारे हाँ साथक्रा बड्राइब मीधीओ कि सकते हैं। मैं उनका जो है training master साथियों जो भी विद्यार्थी आता है और जैसे आता है जो भी होता है अगर हमारे पास seat का लिए हम तुरन तुसका जो है selection कर देते हैं साथियों हमारे पास limited seat होती है 14 प्लस 1 डी pharma में हैं और बी pharma में हम कितने भी रख सकते हैं बी फार्मा 45 डेज और 30 डेज की ट्रेनिंग होती है। साथियों अगर आपको ऐसा कुछ लगता है किसी तरह की क्वेरी है फार्म हास्पिटल ट्रेनिंग से रिलेटेड या जो है किसी तरह की वह आपको जानकारी लेना है तो आप हमें जो है जरूर जो है बताएं। साथियों इसी साथ विराम देंगे किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करें साथियों साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें साथियों नमस्कार